न्यूयॉर्क शहर में एक एकल सप्ताहांत पर धनी किशोर होल्डन कॉफील्ड के कारनामों को the catcher in the rye में वर्णित किया गया है, जो इस बात पर प्रकाश डालता है कि युवा वयस्क नैतिकता, पहचान, अर्थ और संबंध के अस्तित्व संबंधी मुद्दों से कैसे निपटते हैं। वास्तव में जो मुझे प्रभावित करता है वह एक किताब है जो आपको इच्छा देती है कि लेखक आपका एक बहुत अच्छा दोस्त था और आप उसे फ़ोन पर कॉल कर सकते हैं जब भी आपको इसे पढ़ने के बाद ऐसा महसूस हो। हालाँकि यह अक्सर नहीं होता है। संक्षेप में, यह the catcher in the rye के 16 वर्षीय नायक होल्डन कॉलफील्ड का वर्णन करता है। युवा उत्साह, आदर्शवादी दिवास्वप्न और मोहभंग की क्रमिक शुरुआत हम सभी किशोरावस्था के दौरान सामना करते हैं। यह पुस्तक अमेरिकी साहित्य की एक सच्ची क्लासिक है जिसकी पैंसठ मिलियन प्रतियां बिकती हैं और हर साल हाई स्कूल के छात्रों तक पहुंचती हैं। पुस्तक के लेखक J. D. Salinger ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान नॉर्मेंडी की लड़ाई में भाग लिया था और उन्होंने उन घटनाओं की भयावहता को कुशलता से कुछ ऐसी चीज़ों में बदल दिया जो भविष्य की पीढ़ियों के लिए भी उपचारात्मक होगी। उम्र के आने के बारे में इतिहास की सबसे प्रसिद्ध कहानियों में से एक से तीन बातें सीखी जा सकती हैं। जीवन में अर्थ खोजने का एकमात्र तरीका कड़ी मेहनत करना और किसी चीज़ की परवाह करना है। यदि आप जोखिम नहीं उठाते हैं तो आप एक पहचान विकसित नहीं करेंगे या उस व्यक्ति के रूप में विकसित नहीं होंगे जो आप बनना चाहते हैं। पहला सबक, अगर आप इसमें प्रयास नहीं करते हैं तो कुछ भी मायने नहीं रखता। अमीर लड़का होल्डन कॉफील्ड अपने घर से कई घंटे दूर एक प्रेप स्कूल में जाता है। ऐसा प्रतीत होता है कि उसकी सभी आवश्यकताएं पूरी हो गई हैं, जिसमें भोजन, वस्त्र, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और बहुत कुछ शामिल है। फिर भी भावनात्मक रूप से वह बुरी स्थिति में है। वह एक किशोर है। वह अपने माता पिता का विरोध करना चाहता है। इस प्रकार अपनी एक कक्षा को छोड़कर सभी में असफल होने के बाद वह अपने माता पिता को यह बताने से पहले कि उसे एक बार फिर निष्कासित कर दिया जाएगा, न्यूयॉर्क के अपने गृहनगर को पेंट करने का निर्णय लेता है। जब होल्डन कुछ सप्ताह बाद एक अस्पताल से अपने लंबे सप्ताहांत के साहसिक कार्य की घटनाओं को याद करते हैं, तो पहली चीज़ों में से एक यह है कि होल्डन व्यवहारिक रूप से हर चीज़ के बारे में शिकायत करते हैं। प्रारंभ में लोग, उसके स्कूल का प्रत्येक छात्र फनी है, एक नकली व्यक्ति है। यहाँ तक कि उनके पसंदीदा शिक्षक भी उनके मन में सवाल उठाते हैं। उसके पास या तो अप्रिय, अशुद्ध रूममेट या गूंगे मूर्ख हैं जो अपने बालों को कंघी करने के लिए एक घंटा बिताते हैं। बाद में होल्डन ने इस तथ्य पर अफसोस जताया कि बारटेंडर शायद ही कभी इच्छित प्राप्तकर्ता को संदेश भेजते हैं। वह सैली के साथ डेट पर जाता है, एक महिला जो कथित तौर पर अत्यधिक बात करती है। असीमित सूची है। होल्डन हालांकि हर चीज में भी खामियां ढूंढता है। तापमान बहुत कम है। वह ब्रॉडवे के लोगों की भीड़ को नापसंद करता है। यहाँ तक कि जब कोई उसका भला चाहता है तो भी वह उसे घृणा करता है।
हम होल्डन को शिकायतकर्ता के रूप में वर्गीकृत करेंगे और यदि वह वयस्क थे तो उन्हें एक निराशाजनक मामले के रूप में खारिज कर देंगे। होल्डन अभी नाबालिग है। उसे अब पहली बार समझ में आया कि जीवन इससे कहीं अधिक जटिल है। वह किसी भी चीज़ में भावनात्मक रूप से प्रतिबद्ध होने के लिए संघर्ष करता है, क्योंकि गहरे में वह चौंक जाता है कि उसे हर चीज़ में कुछ गलत मिल सकता है। लेकिन धीरे धीरे हम सभी को पता चलता है कि खामियां जीवन का एक स्वाभाविक हिस्सा हैं। यहाँ चीज़ें ऐसी ही हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपको प्रयास करना बंद कर देना चाहिए। महत्व की खोज करने का एकमात्र तरीका यह है कि आप अपना सब कुछ दे दें और उससे चिपके रहें, भले ही वह दोषरहित हो। होल्डन नाखुश है क्योंकि वह केवल चीज़ों के नकारात्मक पहलुओं को देखता है। केवल इसलिए कि वह किसी भी चीज़ की परवाह नहीं करेगा, कुछ वास्तविक तो दूर की बात है, और ईमानदारी से इसे समझने की कोशिश करता है, क्या यह सब व्यर्थ लगता है? उदाहरण के लिए, यदि होल्डन स्कूल में अधिक प्रयास करता है तो व्याख्यान प्राप्त किए बिना उसके प्रोफेसरों के साथ सार्थक बातचीत हो सकती है। यदि वह उन्हें अपना लेता है तो वह अपनी बेहतर डेटिंग तकनीकों से सीख सकता है। इसके अलावा, यदि होल्डन ने सैली के उत्साह और बुद्धि पर ध्यान केंद्रित किया तो दोनों अंत में साथ हो सकते हैं। होल्डन को पता चलता है कि वह उन सभी लोगों को याद करता है जिनके बारे में वह पुस्तक के बिल्कुल अंत में शिकायत करता था। अब वह समझता है कि उनकी खामियों, चीज़ों और विशेष रूप से लोगों के बावजूद हमारे उद्देश्य और खुशी की भावना में महत्वपूर्ण रूप से इजाफा हो सकता है, लेकिन केवल तभी जब हम उनके साथ जुड़ने के लिए तैयार हों। पार्ट दो, आपको कुछ भी बनने के लिए जोखिम उठाने होंगे, विशेष रूप से वह व्यक्ति जो आप बनना चाहते हैं। एक व्यक्ति के रूप में अपने आप में आने के साथ होल्डन की लड़ाई किताब का एक माध्यमिक विषय है और कुछ ऐसा है जो हम में से अधिकांश किशोरों के रूप में करते हैं। होल्डन की तरह ही किसी भी चीज़ से भावनात्मक रूप से जुड़ने से इनकार करते हैं क्योंकि वह इसे निर्विवाद रूप से अच्छा नहीं मान सकता है। जब वह अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने की बात करता है तो वह भी जम जाता है, क्योंकि ऐसा करने से उसके बारे में क्या कहेंगे। उदाहरण के लिए, होल्डन ने न्यूयॉर्क में एडमोंट होटल में चेक इन करने के बाद एक वेश्या सनी को अपने कमरे में आने के लिए काम पर रखा है ताकि वह अंततः अपना कौमार्य खो सके। लेकिन जैसे ही वह अपने कपड़े उतारती है, वह भयभीत हो जाता है और पीछे हट जाता है। अपना समय बर्बाद करने के लिए सनी को होल्डन से काफ़ी चिढ़ है और उसका दलाल अंततः उससे अधिक पैसे की मांग करता है जितना वह मूल रूप से देना चाहता था। अतिरिक्त प्रभाव के लिए वह उसके पेट में भी वार करता है। पेट पर चोट शाब्दिक से अधिक रूपक है। होल्डन सेक्स करने के अपने लक्ष्य को पार नहीं कर सकता है यदि वह एक वेश्या के साथ यौन संबंध नहीं बनाना चाहता है क्योंकि यह उसके नैतिक सिद्धांतों के साथ संघर्ष करता है। होल्डन को यह स्वीकार करने के लिए मजबूर किया जाता है कि वह त्रुटिपूर्ण है, हर किसी की तरह, और कभी-कभी उसके नैतिक सिद्धांत उसके उद्देश्यों के साथ संघर्ष करेंगे।
हम सभी को अपने जीवन के किसी न किसी मोड़ पर किसी न किसी रूप में नैतिक लचीलेपन में संलग्न होना पड़ता है, भले ही यह निर्णय लेने के लिए ही क्यों न हो कि एक दोस्त बनाम दूसरे के लिए कौन सी शादी में शामिल होना है। लेकिन होल्डन के अभी भी नैतिक रूप से संदिग्ध उद्देश्य हैं। वह जेन को अपने सपनों की महिला नहीं कहता, यही एक कारण है कि वह उसके साथ कभी सफल नहीं होता। वह कहता रहता है कि वह अभी मूड में नहीं है और आपको वास्तव में उस सामान के मूड में होना है, जैसा कि वह उसे चर्चा देने के लिए तैयार करता है। क्या होगा अगर होल्डन को पता चला कि जेन उतना परिपूर्ण नहीं है जितना वह मानता है? क्या होगा अगर वह उसे नहीं चाहती है? होल्डन इन पूछताछों से भयभीत है, इसलिए वह जहाँ है वहीं रहना पसंद करता है, नाखुश लेकिन इस आश्वासन में संतुष्ट है कि उसे कभी भी जवाब नहीं देना पड़ेगा। वास्तविक दुनिया में हमारा व्यवहार आकार देता है कि हम कौन हैं। हम उन चीज़ों से परिभाषित होते हैं जो हम करते हैं, और बिना जोखिम के कुछ भी नहीं किया जा सकता है। हम गतिविधि द्वारा दुनिया में अपनी स्थिति का पता लगाते हैं, इसलिए यदि हम कार्रवाई नहीं करते हैं तो हम अनिवार्य रूप से खोया हुआ महसूस करेंगे। यदि आप वास्तव में अपने लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको जोखिम लेने की आवश्यकता होगी, न कि उनके बारे में केवल दिवास्वप्न देखने के लिए, और कभी-कभी जोखिम लेने का अर्थ है अपने चेहरे पर गिरना। यह भी जीवन का एक अंग है। पार्ट तीन, छोटी छोटी खुशियों पर ध्यान दें और जीवन बहुत आसान हो जाएगा। होल्डन कॉलफील्ड में अभी भी बहुत अधिक उत्साह और आशावाद है कि हम में से बहुत से लोग अपनी सभी खामियों और अपरिपक्वता के बावजूद बूढ़े हो जाते हैं। उन्हें प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय की अपनी यात्रा बहुत पसंद है। वह बाहरी लोगों को अपनी बनाई हुई, लेकिन आमतौर पर निर्दोष कहानियों पर विश्वास करने में आनंद लेता है। आखिरकार होल्डन अपनी छोटी बहन फोएबे को एक रिकॉर्ड देने के विचार से खुश हैं, लेकिन दुख की बात है कि यह रास्ते में टूट जाता है। होल्डन वर्तमान के आनंद में फंसने के लिए प्रवृत्त हैं और उनके उदात्त आदर्श प्रशंसनीय हैं, भले ही वे अप्राप्य हों। अपने घर में वापस जाने के बाद वह फीबे के साथ उन कल्पनाओं में से एक पर चर्चा करता है। दस वर्षीय फोएबे काफ़ी हद तक एकमात्र पात्र है जिसे होल्डन उपन्यास में पहचान सकता है, क्योंकि वह कुछ मायनों में उससे अधिक परिपक्व है। उदाहरण के लिए, वह उसे कक्षा में एक साथ काम करने के लिए भी कहती है। होल्डन ने उसे पुस्तक के महत्वपूर्ण दृश्य में अपने ड्रीम जॉब के बारे में बताया, इसे एक गीत के एक वाक्यांश पर आधारित किया। मैं इन सभी छोटे बच्चों को इस विशाल राई के मैदान में मस्ती करते देखता रहता हूँ। आसपास हजारों छोटे बच्चे हैं और मैं किसी भी आकार का अकेला व्यक्ति हूँ। और यहाँ मैं एक चट्टान पर अनिश्चित रूप से बैठा हूँ। अगर कोई शुरू करता है चट्टान से गिरना है, मुझे उन सभी को पकड़ना है। विशेष रूप से यदि कोई दौड़ रहा है और यह नहीं देख रहा है कि वे कहाँ जा रहे हैं, तो मुझे कहीं से निकलना होगा और उन्हें पकड़ना होगा।
दिन भर मैं केवल यही करता हूँ। मैं डी केवल राय में पकड़ने वाले की भूमिका निभाते हैं। यह एक चीज़ है और मुझे पता है कि यह पागलपन है कि मैं वास्तव में बनना चाहता हूँ। होल्डन टूट जाता है और रोना शुरू कर देता है क्योंकि फोबे बताते हैं कि वह वाक्य के शब्दों और तथ्य यह है कि यह एक कविता से है, गीत से नहीं है। यह क्षण प्रभावी रूप से पुस्तक के विषय को व्यक्त करता है। मैंने जो कुछ भी सीखा है और विश्वास किया है वह एक झूठ है, जो इसे अनुमति देता है। सौभाग्य से, दृश्य में एक समाधान की शुरुआत होती है। यही एक चीज़ है जो मैं वास्तव में बनना चाहता हूँ। होल्डन धीरे धीरे लेकिन धीरे धीरे इस एहसास की ओर आ रहा है कि जीवन को कठिन नहीं होना चाहिए। यदि आप छोटी चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जैसे होल्डन के साथ फीबी के कमरे में नृत्य करना, तो आप इसे आसान बना सकते हैं। होल्डन को फीबे से जीवन के छोटे छोटे सुखों का मूर्त और लाक्षणिक स्मरण मिलता है। होल्डन के साथ उपन्यास का समापन होल्डन के साथ एक हिंडोला पर घूमते हुए देखने के साथ होता है, जो एक सुनहरी अंगूठी पर कब्जा करने की कोशिश करता है जो हमेशा पहुंच से बाहर होती है। उसके साथ अगले दिन का अधिकांश समय बिताने और एक साथ चिड़ियाघर का दौरा करने के बाद। बारिश के बावजूद वह बेहद खुश है, यह पहचानते हुए कि शायद अगर आप जीवन और लोगों के सकारात्मक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो बड़ा होना इतना भयानक नहीं होगा, भले ही आपके कुछ उद्देश्य कभी हासिल न हों। मैं यह स्वीकार करने वाला पहला व्यक्ति होऊंगा। The catcher in the rye का अपना पहला पठन समाप्त करने के बाद, जैसा कि होल्डन कहेंगे, पुराने J. D. Salinger को कॉल करने के लिए मुझे वास्तव में आवेग महसूस नहीं हुआ। वास्तव में, मैंने पुस्तक को वास्तव में निराशाजनक पाया, लेकिन यही उद्देश्य है। जितना अधिक हम समझते हैं कि कैसे हम एक बार होल्डन के लिए थे, एक युवा, पूरी तरह से वयस्क नहीं जो दुनिया को समझने की कोशिश कर रहा है, जितना अधिक हम चाहते हैं कि हम उसे थप्पड़ मार सकें और रो सकें, बड़े हो जाओ, उस पर। किशोर कैसे सोचते हैं? उन्हें किस बात की चिंता है? वे किशोरावस्था के अस्तित्व संबंधी संकटों का सामना कैसे कर रहे हैं? युवा लोगों के साथ साथ माता पिता जो चाहते हैं कि वे अपने बच्चों के दिमाग में झांक सकें, इस पुस्तक द्वारा उठाए गए कठिन प्रश्नों और कुछ परिस्थितियों में इसके द्वारा दिए गए उत्तरों से लाभान्वित हो सकते हैं। हालांकि मुझे यकीन नहीं है कि दसवीं स्कूल में यह किताब मेरे लिए कितनी उपयोगी रही होगी। अब इसे पढ़ना जब मैं सफलतापूर्वक वयस्कता तक पहुंच गया हूं तो मुझे लगता है कि मैं खुद को थोड़ा बेहतर समझ सकता हूं। यदि वह किसी पुस्तक का पूरक नहीं है तो मुझे नहीं पता कि क्या है।